हेलो गाइस, जब आप लोग अपने फेसबुक का two factor authentication को इनेबल करने आते हो, ऑन करने आते हो, तो आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलता होगा। प्रॉब्लम क्या है देख सकते हो, कुछ इस तरीके से आपके सामने वाइट स्क्रीन आ जाता होगा जो कि ब्लैंक होता है। सो यहाँ पर आपको कुछ करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन आपको एक ऑप्शन मिलता है कट का। जैसे कट पे क्लिक करते हो सो यहाँ से ये बैक हो जा रहा है, जिसके कारण आप लोग अपने फेसबुक पर टू स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन नहीं कर पा रहे हो, जिसके कारण बहुत सारे लोग का अकाउंट जो है अभी वो बंद चल रहा है two factor authentication on नहीं होने के कारण। सो इसीलिए आप लोग भी अपना two factor authentication को ऑन करना चाहते हो तो इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक देखिए। मैं इस वीडियो के अंदर दो तरीका बताऊंगा, सो दोनों तरीका यूज़फुल होने वाला है। तो आपको करना क्या है कि आपको कुछ नहीं, सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे क्या लिखना है, फेसबुक लॉगिन। फेसबुक लॉगिन लिखने के बाद जस्ट आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलता है। अब आपको यहाँ पे फेसबुक लॉगिन वाले इंटरफेस पे आ जाना है। बहुत सारे केस में आपका फेसबुक डायरेक्ट ओपन हो जाएगा, तो आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अपने फेसबुक को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद अब आपको क्या करना है कि अब आपको क्रोम ब्राउज़र में फेसबुक लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपका फेसबुक क्रोम ब्राउज़र पे लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम अपना मोबाइल नंबर या फिर ईमेल एंड पासवर्ड देकर लॉगिन हो जाएंगे। तो अभी देख सकते हो कि मेरा फेसबुक अकाउंट आ चुका है। यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद अब आपके क्रोम ब्राउज़र में आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद आपको राइट कॉर्नर पे थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से नीचे आएंगे, नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। देन सबसे ऊपर अकाउंट सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। सो इस ट्रिक से अगर आपका फेसबुक में टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन हो जाता है तो आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि पहले वाले ट्रिक से सॉल्व हुआ। अगर इस ट्रिक से सॉल्व नहीं होता है तो आपको मैं दूसरा ट्रिक बताऊंगा, वो और भी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। अगर आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम आता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो इस वीडियो पर मैंने हंड्रेड लाइक का चैलेंज रखा है। सो आप लोग से अनुरोध है कि आप लोग इस वीडियो के हंड्रेड लाइक को कंप्लीट करेंगे। अब यहाँ पे क्या करना है, two factor authentication का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर क्लिक करके उससे पहले देख सकते हो यहाँ भी प्रॉब्लम आ रहा है, लेकिन आपको घबराना नहीं है, फेसबुक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब देख सकते हो यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करके नेक्स्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करने के बाद जो भी नंबर हमें इसमें ऐड करना है उस नंबर को डालकर नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद उस नंबर पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को फिल करके यहाँ से हम इसको कंप्लीट कर सकते हैं। अब दूसरा ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। दूसरे ट्रिक में आपको करना क्या है कि आपको अपना इंस्टाग्राम ओपन करना है, प्रोफाइल में आ जाना है। प्रोफाइल में आने के बाद थ्री लाइन का ऑप्शन देखने को मिलता है, थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है। अकाउंट सेंटर का ऑप्शन मिलता है, अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
देन प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है, प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। ऐड अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, ऐड अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऐड फेसबुक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपके सामने आपका फेसबुक अकाउंट देखने को मिल जाएगा। अगर आपका यही फेसबुक अकाउंट है तो कंटिन्यू पे क्लिक करके इसको कंटिन्यू करेंगे। अगर आपका ये फेसबुक अकाउंट नहीं है तो नॉट यू पे क्लिक करके अपने फेसबुक का यूज़र नेम या फिर जीमेल एंड पासवर्ड देकर यहाँ से लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने आपका फेसबुक एंड इंस्टाग्राम आ जाएगा। कंटिन्यू करेंगे, यस फिनिश एडिंग पे क्लिक करेंगे। देन हमारा जो फेसबुक है वो इंस्टाग्राम से लिंक हो जाएगा एंड इंस्टाग्राम हमारे फेसबुक से कनेक्ट हो जाएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ से बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद अब आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आ जाना है। आने के बाद two factor authentication का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे फेसबुक का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ से अपने फेसबुक का पासवर्ड डाल देना है। फेसबुक का पासवर्ड डालने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। देन हमारे सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। टेक्स्ट मैसेज का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर डालकर यहाँ से भी हम अपना ओटीपी डालकर अपना टू स्टेप वेरिफिकेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। सो इस तरीके से दोनों ट्रिक वर्किंग ट्रिक है। अगर इस वीडियो से आप लोग का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना एंड आप लोग ये ज़रूर कमेंट करना कि आपका प्रॉब्लम पहले ट्रिक से या फिर दूसरे ट्रिक से सॉल्व हुआ है। सो वीडियो में इस बार लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करना।